हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका खाता है बैंक ऑफ बड़ौदा में तो आप अपने बैंक में आधार कार्ड के यूज़ करके यूपीआई पिन कैसे बना सकते हो। दोस्तों, बहुत सारे लोग आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करने का वेट कर रहे हैं। एसबीआई बैंक हुआ, बैंक ऑफ बड़ौदा हुआ या कोई अदर बैंक हुआ जिनमें खाता है, जिनके पास एटीएम कार्ड नहीं है, जिनका एज अठारह साल नहीं हुआ है, वह सभी यूजर वेट कर रहे हैं कि उनके बैंक में आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट हो जाए। तो आज की वीडियो में मैं आप सबको बैंक ऑफ बड़ौदा में बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों ले चलता हूँ, सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि कितने बैंक हैं जिनमें आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन ऐड हो चुका है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ओपन करना है अपने फ़ोन में Google Chrome. Google Chrome open करने के बाद आपको लिखना है Aadhaar OTP UPI bank list. आपके सामने दिखेगा एनपीसीआई का official website live banks supporting Aadhaar OTP। तो आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। दोस्तों, वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपके सामने बैंकों का लिस्ट ओपन होकर के आ जाएगा। देख सकते हैं बैंक्स एनेबल्ड इन प्रोडक्शन, मतलब जितने भी बैंक हैं जिनमें आप आधार कार्ड के यूज करके यूपीआई पिन बना सकते हो, सभी बैंकों का नाम आपको नीचे दिखेगा। अभी आपका बैंक ऑफ बड़ौदा ऐड नहीं किया गया है। देख सकते हैं आपको दिखेगा बड़ौदा के जितने भी अटैच बैंक है, मतलब जो उनसे लिंक है, जैसे बड़ौदा गुजरात ग्रामीण बैंक, बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, बड़ौदा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक, मतलब जो भी बैंक ऑफ बड़ौदा से लिंक हैं उन सभी बैंकों में आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। बट जो बैंक ऑफ बड़ौदा में बैंक है उनमें उसमें अभी आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन ऐड नहीं किया गया है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा से जितने भी लिंक बैंक हैं तो उनमें सभी बैंकों में आधार यूपीआई का ऑप्शन जब ऐड कर दिया गया है तो आपके बैंक ऑफ बड़ौदा में भी बहुत जल्द आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड कर दिया जाएगा। नीचे देख सकते हैं आपको दिखेगा आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी ऐड कर दिया गया है। यहाँ पर आपको दिखेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसमें भी आधार यूपीआई का ऑप्शन आए हुए बहुत दिन हो गया था, तो अभी नवंबर दिसंबर में इसमें फीचर ऐड किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं और सभी बैंक हैं जिनमें आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड हो चुका है। तो अगर आपका खाता है इन सभी बैंकों में तो आप बहुत आसानी से अपने बैंक में आधार कार्ड के यूज करके यूपीआई पिन बना सकते हो। और दोस्तों, अगर आपका खाता है बैंक ऑफ बड़ौदा में तो आपको कुछ टाइम वेट करना है। हो सकता है इस साल के लास्ट में, आपको पता होगा कि जो ऑनलाइन होता है उसका डेट होता है इकतीस मार्च लास्ट डेट होता है। जो भी आपका रेफर अर्न करके पैसा अर्न करने का सिस्टम होता है या कुछ भी होता है तो एक अप्रैल से जो इसका नया ईयर स्टार्ट हो जाता है। तो आपको इकतीस मार्च तक वेट करना है। हो सकता है उससे पहले ही आपके बैंक ऑफ बड़ौदा में भी आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर अगर आपके बैंक में आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड हो जाता है तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में फ़ोन पे या गूगल पे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद क्या करना है आपको, सबसे पहले तो एप्लीकेशन जब स्टार्ट होगा तो साइड में आपका प्रोफाइल दिखेगा, आपको अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है।
प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको बैंक अकाउंट्स वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर देख सकते हैं मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा ऐड है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर क्लिक करते ही आपका बैंक का डिटेल ओपन होकर के आ जाएगा। तो यूपीआई पिन में देख सकते हैं four digit UPI pin required. आपको सेट यूपीआई पिन के ऊपर क्लिक करना है। अभी don't have a debit या एटीएम कार्ड का ऑप्शन नीचे आ रहा है। यहाँ पर आपको आधार ऑथेंटिकेट का ऑप्शन दिखेगा। जब आप अपने आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, आपके बैंक में आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड हो जाएगा। अभी आप अपने बैंक में आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट नहीं कर सकते हैं। जब आपके बैंक में आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड होगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। देख सकते हैं मेरे पंजाब नेशनल बैंक में मैंने अपने आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट कर लिया। तो रीसेट का ऑप्शन जैसे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आधार नंबर का ऑप्शन दिख रहा है, जिसमें मैं अपने आधार कार्ड से भी यूपीआई पिन बना सकता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने बैंक में आधार कार्ड से यूपीआई पिन बना पाएंगे जब आपके बैंक में आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान देना है कि अगर आपके बैंक में आधार कार्ड में और मोबाइल में तीनों जगह पर एक मोबाइल नंबर रहेगा तभी आप आधार कार्ड से यूपीआई पिन बना पाएंगे। आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के लिए ये चीज़ें रिक्वायर्ड है। तो अगर आपका अलग अलग मोबाइल नंबर है तब तक आप लोग उसको चेंज करवा लीजिए। जैसे आपके बैंक में आधार यूपीआई का ऑप्शन ऐड होता है तो आप जस्ट अपने बैंक में आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट कर लीजिएगा। और इससे रिलेटेड कोई अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पर वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए टेक केयर।